वेलकम स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे ट्रेड इंट्रोडक्शन, ट्रेड परिचय, जिसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। किसी भी कार्य को करने से पहले उस कार्य की पूर्ण जानकारी होना अत्यंत आवश्यक है। इसी प्रकार फैशन क्या है, इसके बारे में जानने के लिए इसके आवश्यक सभी नियम, इसमें इस्तेमाल होने वाली सभी वस्तुएँ तथा सभी प्रक्रियाओं का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। फैशन एक ऐसा ट्रेड बन चुका है जिसके द्वारा मध्यवर्गीय या निम्नवर्गीय परिवार की महिलाएँ, लड़कियाँ तथा पुरुष भी इस व्यवसाय को अपनाकर अपने जीवन में आर्थिक लाभ उठा सकते हैं। फैशन के बारे में जानने से पहले हमें वस्त्रों के विषय में पूर्ण जानकारी होना आवश्यक है। वस्त्रों की जानकारी प्राप्त करने के लिए सबसे पहले वस्त्रों के इतिहास के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। कपड़े के वास्तविक विकास को जानने के लिए इसके इतिहास को निम्न भागों में बांटा गया है। पहला है कृषि काल, एग्रीकल्चर एज। इस काल में मनुष्य ने खेती करना शुरू किया। एक प्राचीन ग्रीक इतिहासकारक ने कपास को हजारों वर्ष पूर्व एक प्रकार का ऊन बताया था, जो भेड़ के ऊन से अच्छा था। कपास के पौधे में सफ़ेद फूल लगते हैं। प्राचीन काल में इन्हीं फूलों को बीज से अलग करके रुई से मोटे धागे का निर्माण हुआ। इस तरह उन्होंने हाथ से ही कपड़ा बनाना आरंभ किया। दूसरा आता है धातु काल, मेटल एज। इस काल में धातु की खोज हो जाने के से तरह-तरह के औजार, उपकरण व बर्तन आदि बनने शुरू हो गए। इसी काल में पत्थर की सुई के स्थान पर धातु की सुई का भी आविष्कार हुआ। इस काल में भी सिलाई कटाई का विशेष विकास नहीं हुआ था, परंतु सुई द्वारा ढीले ढाले कपड़े सिलकर पहनने की प्रक्रिया शुरू हो गई। थर्ड आता है गुप्त काल। इस काल में कुछ लोगों ने रेशम के कीड़ों को पालकर रेशम का धागा बनाया। इस धागे से निर्मित कपड़े का प्रयोग बड़े-बड़े लोगों द्वारा बहुत ही प्रयोगात्मक ढंग से किया जाता था। वस्त्र निर्माण प्रक्रिया के विकास का यह प्रारंभिक दौर था। फिर अगला आता है मुगल काल। मुगल काल कई सौ साल बाद मुगल भारत आए और अपने साथ सुंदर पोशाकें लाए। मुगल कुर्ता, पैजामा, शेरवानी, अचकन टोपी आदि पहना करते थे। इस काल की स्त्रियाँ भी अपने शरीर को सजाने के लिए रेशम, सिल्क आदि कपड़ों का प्रयोग करती थीं। इस काल के लोगों के वस्त्र बहुत महँगे होते थे, क्योंकि उन वस्त्रों पर जरी, तिले, सलमा, सितारा आदि के प्रयोग द्वारा नक्काशी की गई होती थी। इस काल में भी ढीले ढाले कपड़े पहने जाते थे।
फिर नेक्स्ट आता है आपका ब्रिटिश काल। मुगलों के राज में ही भारत में अंग्रेज़ों का आगमन हुआ। अंग्रेज़ प्रायः तंग एवं चुस्त पोशाकें का ही प्रयोग करते थे। इस प्रकार शरीर की नाप के अनुसार कपड़ा काट कर नई पोशाक बनाने बनाए जाने लगी। इस प्रकार कपड़ा काट कर पोशाक बनाने का पहला श्रेय श्री व्यापम को प्राप्त हुआ। धीरे धीरे वस्त्रों की फिटिंग व सुंदर सिलाई पर भी ध्यान दिया जाने लगा। धीरे धीरे वेशभूषा में सुधार आता गया। पैंट, कमीज, निक्कर, बनियान, coat, tie, frock, skirt, jeans आदि सभी वस्त्र अंग्रेज़ों की ही then है। इस काल में सिलाई मशीन के आविष्कार से भी इस काल का उत्थान हुआ। फिर आता है आपका आधुनिक काल, छठा, मॉडर्न एज। आज का समय आधुनिक काल है। आज हमारा देश इस उद्योग में काफ़ी तरक्की कर चुका है। आज का मनुष्य नए नए डिज़ाइनों, सुंदर व सुसज्जित वस्त्रों से अपने आप को सजाने में लगा हुआ है एवं दर्जी भी उन्हें आकर्षित करने के लिए नई नई डिज़ाइनों की खोज कर रहे हैं।